नमस्कार, आदाब। मैं आपके साथ इमरान हिंदुस्तानी। नूरपुर नगर के वरिष्ठ क्रॉकरी व्यापारी सलीम कुरैशी व उसके भतीजे साजिद कुरैशी की सड़क हादसे में मौत, पुत्र गंभीर रूप से घायल, मेरठ रेफर, हालत चिंताजनक। नगर में शोक की लहर। प्राप्त जानकारी के अनुसार नगर नूरपुर के वरिष्ठ पशु व्यापारी हाजी भूरे कुरैशी के दूसरे नंबर के पुत्र क्रॉकरी व्यापारी सलीम कुरैशी अपने भतीजे साजिद कुरैशी व पुत्र आरिस कुरैशी के साथ अपनी कार से बिजनौर अपनी बहन के यहाँ जा रहे थे। रास्ते में कस्बा हल्दौर के निकट गोल बाग के पास सामने से आ रहे ट्रक चालक ने कार में टक्कर मार दी और फरार हो गया। टक्कर इतनी भीषण थी कि कार बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। मौके पर पहुंचे राहगीरों ने कार को ट्रक के नीचे से रस्सी के सहारे बाहर निकाला, जिसमें कार चला रहे सलीम कुरैशी की मौके पर ही मौत हो गई। मौके पर पहुंची डायल 108 की सहायता से भतीजे साजिद व आरिश को अस्पताल ले गए, जहां साजिद की अस्पताल ले जाते समय मौत हो गई व सलीम का पुत्र आरिश बिजनौर के मेरठ व मेरठ से दिल्ली रेफर कर दिया गया, जहां वह जिंदगी और मौत के बीच लड़ रहा है। साथ ही हादसे की खबर सुनकर मृत सलीम की ताई बिल्किस बानो, पत्नी स्वर्गीय डॉक्टर नाजिर की अटैक आने से अस्पताल ले जाते समय मौत हो गई। तीनों मौत से नगर नूरपुर में कोहराम मच गया। जोहर की नमाज के बाद तीन जनाजे की नमाज एक साथ अदा की गई, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने नमाज जनाजा पढ़ी। देखिए BijnorExpress के साथ गुलफाम राजा नूरपुर।
नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर, डॉक्टर प्रेम प्रकाश।
डॉक्टर साहब, हल्दौर रोड पे एक्सीडेंट हुआ है, कितने लोगों की इसमें मौत हुई है और कितने घायल?
इसमें एक लोगों की मौत हुई, उसका नाम है सलीम, और दो लोग सीरियस घायल हैं और वो दोनों को मेरठ भेजा गया है यहाँ से। एक बच्चा है उसमें से आरिफ और दूसरा नाम है साजिद, ये दोनों लोग मेरठ गए हुए हैं।